यहाँ दोस्तों और देख सकते हैं, ये जो आपको दिखाया जा रहा है यहाँ तो हद ही कर दिया गया है। यहाँ जो लास्ट वाला हमारा सरिया है आप देख रहे हैं, वहाँ तक भी सरिया को नहीं पहुँचाया गया है, उससे पहले ही काट के छोड़ दिया गया है। नीचे का भी सरिया कम शॉर्ट हो गया है, ऊपर का भी सरिया शॉर्ट हो गया है। तो ये दोस्तों गलती आपको अपने साइड पे नहीं करनी है। आपको जहाँ भी आपका बीम ख़त्म हो रहा है या जहाँ पे बीम दूसरा बीम वहाँ पे कनेक्ट हो रहा है तो वहाँ पे आपको एलडी ज़रूर प्रोवाइड करना है और सरिया को आपस में मोड़ देना है। चाहे आप छः से आठ इंच तक उसकी लंबाई रख सकते हैं डेवलपमेंट लेंथ की। तो दोस्तों दो बार में या तीन बार में आप थोड़े थोड़े से जो कॉलम को कास्टिंग करते हैं और फिर उसके बीच को, यानी कि अगर आप तीन फीट उठाए और फिर उसके ऊपर से तीन फीट कास्ट करेंगे तो वहाँ पे एक जॉइंट आ गया। फिर जब छः फीट के बाद फिर तीन फीट का फर्मा लगाएंगे पूरे नौ फीट तक करने के लिए तो वहाँ पे एक जॉइंट आ गया। तो दोस्तों इसी जॉइंट को हम कोल्ड जॉइंट भी बोलते हैं हमारे कंक्रीट के भाषा में। और इसको यहीं दोस्तों जहाँ पे ये जॉइंट होता है वहाँ पे आपका हेयर लाइन क्रैक बनता है, जैसे यहाँ फ़ोटो में दिखाया गया है। और वही क्रैक धीरे धीरे अगर वहाँ पे अच्छे से सीयर की प्रोवाइड नहीं किया और सरिया में अच्छे से लैपिंग अगर नहीं दिया गया है तो धीरे धीरे क्रैक दोस्तों बढ़ता जाता है। और फिर वहाँ से हमारा अगर कभी हमारा अर्थक्वेक आ जाता है या फिर हमारा कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स, हमारे जो आप जानते हैं कोई भी वर्टिकल चीज़ कॉलम हो गया, दीवार हो गई, तो उस पर हमारा हॉरिजॉन्टल फोर्स लगता है। तो हर हॉरिजॉन्टल फोर्स लगेगा तो हमारा क्या होगा कि कॉलम वहाँ से जहाँ पे ज्वाइंट है वहाँ से टूटने का चांस होता है, या हैवी अर्थक्वेक आ जाता है तो सेटलमेंट वगैरह के चांस में फोर्स लगता है, तो वहाँ से भी कॉलम टूटने का चांस होता है। तो इसलिए जहाँ भी आपका जॉइंट बन रहा है, अगर आप कॉलम में जॉइंट दे रहे हैं तो आपको वहाँ पे सीयर की ज़रूर ज़रूर प्रोवाइड कर देनी है कॉलम में। सीयर की क्या है दोस्तों, जैसे यहाँ आप देख रहे हैं कि कॉलम जब भी आप कास्टिंग करें तो उसमें आपको बीच में कम से कम चार इंच गहरा और कम से कम छः इंच चौड़ा, अगर नौ इंच का आप पिलर की ढलाई कर रहे हैं तो आपको छः इंच उसकी चौड़ाई, चार इंच उसकी गहराई में एक बॉक्स की तरह खांचा छोड़ देना है। जितनी आपकी पिलर की चौड़ाई बढ़ती जाएगी आपको उसका जो चौड़ाई है सीयर की का वो आपको बढ़ाते जाना है और जो उसका आपको गहराई देना है वो आपको चार इंच ही रखना है। तीसरी यहाँ पे सबसे बड़ी मिस्टेक ये की गई है, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि जितनी भी लैपिंग है वो लैपिंग सब यहाँ पे कॉलम के पास दे दिया गया है। सारे जहाँ भी इस मैं मकान में आपको दिखा रहा हूँ, हर जगह जो लैपिंग है वो कॉलम के सपोर्ट भी दिया गया है। लेकिन दोस्तों ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। लैपिंग का भी रूल होता है, आईएस स्टैंडर्ड होता है, वो कहता है कि जो लैपिंग आपको बीम में देनी है, जो ऊपर का स्टील है वो आपको कहाँ बीम के मिड में देनी है। मतलब एक कॉलम यहाँ पे है, जैसे फोटो में देख रहे हैं, एक कॉलम इस साइड है, तो दोनों के सेंटर में देनी है ऊपर वाले स्टील की। और नीचे वाला जो स्टील है उसका जो आपको लैपिंग देना है वो कहाँ, कॉलम के पास देना है। जैसे कॉलम के साइड में आप देख रहे हैं, इस साइड भी आपको लैपिंग का पोजीशन दिख रहा है, दूसरी साइड भी लैपिंग का पोजीशन दिख रहा है, ऐसे तो कॉलम के पास में देनी है, तो इस तरीके से देनी है। अब यहाँ क्या किया गया है, ऊपर का भी स्टील नीचे का भी स्टील सब कॉलम के जहाँ पे जंक्शन कॉलम बन रहा है वहाँ पे दे दिया गया है। तो वहाँ <clears throat> इस वजह से होता क्या है कि ये तो आपका बीम फेल्योर होगा ही, साथ में आप देख रहे हैं कॉलम के पास इतना ज़्यादा वहाँ पे रीइंफोर्समेंट हो जाता है, स्टील हो जाता है कि कंक्रीट अच्छे से उसमें घुसता नहीं है। तो फिर वो क्या है कि वो वहाँ पे जगह बन जाता है, जैसा आप इस केस में देख रहे हैं वहाँ पे जगह बन गया है।
आप देख रहे हैं कि कैसे जो है बीम को बीम को पूरी तरीके से यहाँ पे काट दिया गया है पाइप को डालने के लिए। दोस्तों ये गलती अपने घर में जैसे जो प्लम्बर यहाँ पे किया है अपने पाइप को निकालने के लिए, ये बहुत बड़ी गलती है। आप जानते हैं कि एक बिल्डिंग की मजबूती उसकी बीम से, कॉलम से होती है, लेकिन प्लम्बर अक्सर क्या करते हैं कि अगर हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं तो वो अपना पाइप निकालने के लिए बीम को पूरी तरीके से काट देते हैं, छत को काट देते हैं, यहाँ तक कि बीम का चलिए कंक्रीट काटे वो अलग बात है, लेकिन वहाँ सरिया को भी काट दिया जाता है, जिससे कि अब बीम जो है वो पूरा पीछे से जो आ रहा है सरिया एक साथ जुड़ के, जब आप सरिया बीच में से काट देते हैं तो बीम का कनेक्शन ख़त्म हो जाता है। वहाँ से आप जैसे यहाँ देखिए, यहाँ बीम आपको दिख रहा है कि एक फीट लटक है, लेकिन बीम आप देखिए कि पूरी तरीके से यहाँ पे काट दिया गया है। सिर्फ बीम आपको दिख रहा है कि नीचे से दो इंच आपको दिखाई दे रहा होगा, सिर्फ दो इंच। तो दोस्तों ये मजबूती कैसे है? अभी ये बीम है, इसके ऊपर अभी यहाँ पे और बहुत लंबी लंबी दीवारें बनी हैं, तो वो दीवारों के लोड को कैसे बर्दाश्त करेगा? तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। अब जैसे यहाँ मैं आपको और नज़दीक से दिखा दूं तो आप देखिए बीम को कैसे काटा गया है। इसमें आप देख रहे हैं कि सरिया जो बीच का आ रहा था उसको काट दिया गया है। तो ऐसे ही आपको नहीं करना चाहिए था। यहाँ देखिए बीम को नहीं काट के बीम के नीचे से ये स्लोप देकर वहाँ से ले जा सकते थे। अगर बीम के नीचे मान लीजिए आप दीवार बना देते हैं बाथरूम के नीचे, जैसे आप देख रहे हैं ये जो प्लास्टर हुआ है रफ, यहाँ पे उसके नीचे ईंट की दीवार है, तो ये बीम नहीं काट करके वहाँ से थोड़ा सा पाइप को नीचे बेंड कर लेते, फिर वहाँ से वो पाइप को बाहर निकाल लेते और फिर वहाँ से वो नीचे हैंग कर देते।
आजकल जो हम अपना घर बनाते हैं तो हम क्या करते हैं कि अपना पहले कॉलम डाल देते हैं और फिर उसके बाद हम उसमें दीवार खड़ी करते हैं। बहुत जगह होता क्या है कि दीवार खड़ी करने के बाद फिर उसमें कॉलम डाला जाता है, लेकिन आजकल का जो ट्रेंड है वो हमारा ज़्यादातर फ्रेम स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, यानी कि कॉलम बीम हमारा पहले ढल ढलाई कर दिया जा रहा है, छत की ढलाई कर दी जा रही है, फिर उसमें ब्रिक वर्क किया जा रहा है, यानी ईंट की चुनाई की जा रही है। तो अक्सर हम देखते हैं साइड पे क्या कि कॉलम से हमारा चिपका के वहाँ से ईंट का चुनाई स्टार्ट कर दी जाती है और बाद में कुछ दिन बाद जब वो, अभी तो आपको नहीं पता चलेगा, बाद में जब उसका आपका पेंटिंग वगैरह हो जाता है, प्लास्टर हो जाता है, तो कुछ दिन बाद, दो तीन महीने बाद आप देखेंगे कि कॉलम और जो ईंट का हमारा दीवार का जहाँ ज्वाइंट है वहाँ से हमारा दीवार फटा हुआ यानी क्रैक दिखता है, दिख ऐसा लगता है कि वहाँ पर दरार आ गया है, जैसे यहाँ वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है। तो दोस्तों ये गलती बहुत सारे साइटों पे किया जाता है। मैं सोचा कि इस गलती को आपको एक दो पॉइंट इसमें ज़रूर बता दूं कि जब भी आप अपना घर बनाएं, आप ईंट की दीवार खड़ी करें कॉलम या किसी भी आरसीसी मेंबर से, जैसे बीम से वहाँ पे बीम और दीवार का जॉइंट बन रहा हो या फिर कॉलम या दीवार का जॉइंट बन रहा हो, तो वहाँ पे एक दो बातें आपको ज़रूर ख्याल करनी है ताकि इससे आपका घर में कभी भी किसी तरह का दरार नहीं आए, क्रैक नहीं आए और फिर आपको वहाँ से आपका जो बिल्डिंग है वो कमज़ोर ना पड़े, आपके फिर वहाँ रिपेयर कराने में या फिर बाद की टेंशन ख़त्म हो जाए, पैसे की बर्बादी से बच सके। यहाँ देख रहे हैं कि जितनी भी दीवारें यहाँ पे बनाई जा रही है जो हमारे कॉलम से चिपका के बनाया जा रहा है, तो उसमें ना ही किसी तरह का टाचा मारा गया है, ना ही उसमें सीमेंट का सलरी डाला जा रहा है, डायरेक्ट वहाँ पे दीवारें बनानी स्टार्ट कर दी गई है। तो हमारे ठेकेदार या मिस्त्री जल्दी जल्दी अपना काम खींचने के चक्कर में ऐसे तो बना देते हैं और हमारे मालिक जो होते हैं, अगर वो वहाँ पे साइट पे अवेलेबल होते हैं तो उन्हें ज़्यादा इस चीज़ की जानकारी नहीं होती है, उनको फ्यूचर का नहीं समझ में आता है, तो वो क्या करते हैं कि उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। तो बाद में जब आप उसमें देखते हैं तो उसमें क्रैक डेवलप हो जाता है। तो यहाँ मैं तीन, दो तीन चीज़ें आपको बताऊँगा जो आपको जब भी अपना ब्रिक वर्क कराएँ तो उसमें आपको ज़रूर ध्यान देनी चाहिए। तो सबसे पहला जो काम ये करना है, जो बेसिक चीज़ होता है साइट पे, कि कभी भी आप फ्रेम स्ट्रक्चर बनाएँ तो जब कॉलम का आप ढलाई कर लेते हैं, ढलाई करने के बाद जब उसको सोलह से चौबीस घंटे बाद उसके फर्मा को खोला जाता है तो वहाँ पे कॉलम जब अभी इनिशियल स्टेज में होता है तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए कि वहाँ पे कॉलम में टक मारना चाहिए, यानी कि इसको जिसको हम हाकिंग भी कहते हैं, टाचा मारना भी कहते हैं। तो आपको कॉलम को या तो ग्राइंडर मशीन से आपको वहाँ पे रफ़ कर लेना है उसके सरफेस को, जिस भी साइड से आपका दीवार आ रहा हो उधर आपको उसको रफ़ कर लेना है। आप उस पर अपने छेनी हथौड़े से भी उस पर टाचा मार सकते हैं। उससे क्या होता है दोस्तों कि आपका जो कॉलम का जो स्मूथ सरफेस होता है वो थोड़ा रफ़ हो जाता है। और फिर जब आप दीवार के उधर चुनाई करने जाएँ तो सबसे पहले आपको सीमेंट स्लरी यानी जो घोल होता है उस पर आपको पतला घोल मार लेना है, जिससे क्या होता है कि हमारे ईंट का और कॉलम के बीच का में हम जब हम दीवार लगाते हैं तो वहाँ हम थोड़ा सा मसाला यानी मोर्टार भरते हैं, तो हमारा वहाँ पे क्या होता है कि कॉलम जब रफ़ हो जाता है तो हमारा ईंट आसानी से वहाँ चिपकता है, यानी कि उसका बॉन्डिंग अच्छा बनता है, एंकरेज का काम करता है। तो आपको टाचा मारना है और सीमेंट का स्लरी ज़रूर डालना है, ये बेसिक चीज़ होता है जो आपको कर लेना है। चीज़ आपको करना ये होता है कि जब भी आप दीवार बनाएँ तो दीवार बनाने के बाद जो आप उसमें प्लास्टर करते हैं तो जो भी ज्वाइंट आ रहा है, जहाँ भी आपका आरसीसी मेंबर से और ईंट के बीच की जो ज्वाइंट आ रही है वहाँ पे आपको फाइबर जाली जो मिलती है आजकल मार्केट में, और फिर हमारे या फिर मुर्गा जाली जो जैसा आप यहाँ देख रहे हैं, ये चीज़ आपको कम से कम छः इंच चौड़ी काट लेनी है और जितनी लंबाई आपकी दीवार है पूरी उतना लंबी काट लेनी है। फिर उसको कील से अच्छे से एडजस्ट कर देना है, यानी टाइट करके फिर उस पर आपको प्लास्टर करना है। मैं तो यही कहूँगा दोस्तों कि आप आजकल एमएस का जो जाली होता है यू वो यूज ना करके आप फाइबर मेश यूज करें, उसका ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा होता है और उसमें फिर किसी तरह के बाद में कोरोजन या झड़ने गलने की समस्या नहीं होती है।